Hello and welcome. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे shunt current sensor के बारे में। तो shunt current sensor जो है वो बहुत ही हाई प्रिसीजन रजिस्टर होता है जिसको सीरीज़ में कनेक्ट किया जाता है बैटरी के साथ, और जो करंट होता है उसको पास किया जाता है ये जो पैरेलल प्लेट्स हैं इनके थ्रू। तो देखते हैं कि इसको आ, कैसे इसमें कनेक्शन होता है बैटरी के साथ और कैसे हम इसको आ, इसमें जो करंट का वो कैलकुलेशन करते हैं। यहाँ पे हम करंट का कैलकुलेशन करते हैं वोल्टेज ड्रॉप को मेज़र करके, क्योंकि जो करंट है वो ऐसी फ़िज़िकल क्वांटिटी है जिसको हम डायरेक्टली मेज़र नहीं कर सकते। जो हम डायरेक्टली मेज़र कर सकते हैं वो है वोल्टेज ड्रॉप। तो जो ये जो बड़े स्क्रूज़ हैं, दो बड़े स्क्रूज़ और दो छोटे स्क्रूज़, इन बड़े स्क्रूज़ को कनेक्ट किया जाता है जो हमारा मेन सर्किट होता है, जो बैटरी का सर्किट होगा। तो बैटरी के नेगेटिव के साथ इस स्क्रू को कनेक्ट किया जाता है और लोड के नेगेटिव के साथ इस स्क्रू को कनेक्ट किया जाता है। एंड जो हमारा वोल्टेज ड्रॉप का जो मेजरिंग डिवाइस है उसको हम इन दो छोटे स्क्रूज़ के साथ कनेक्ट करते हैं जो कि हमें वोल्टेज ड्रॉप मेज़र करके देगा। तो ये जो पैरेलल प्लेट्स हैं ये कैलिब्रेटेड रेजिस्टेंस है और इनका कैलिब्रेशन जो है वो टेम्परेचर के साथ भी करना पड़ता है, क्योंकि जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ वेरी करता है। तो अब इस shunt current sensor का यूज़ कहाँ पे होता है? इसका यूज़ होता है जहाँ पे हमारे पास करंट का मेज़रमेंट चाहिए, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम में इसका यूज़ होता है स्टेट ऑफ चार्ज के एस्टिमेशन के लिए, स्टेट ऑफ हेल्थ के एस्टिमेशन के लिए। और क्योंकि ये बहुत ही हाई प्रिसीजन रजिस्टर है तो जो हमें आउटपुट मिलता है वो भी बहुत ही प्रिसाइज होता है। तो जो मेन पर्पज़ है इसका बैटरी मॉनिटरिंग में यूज़ होता है, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम में यूज़ होता है, और हम इसमें डायरेक्टली करंट को कैलकुलेट डायरेक्टली करंट को मेज़र नहीं करते हैं, हम करंट को कैलकुलेट करते हैं वोल्टेज ड्रॉप से। तो ये था shunt current sensor के बारे में। सो एक बार मैं फिर से समराइज़ कर देता हूँ। ये जो दो बड़े स्क्रूज़ हैं इनको आ, इनको बैटरी और जो लोड है उसके नेगेटिव के साथ कनेक्ट किया जाएगा, और जो मेजरिंग डिवाइस है उसको यहाँ पे दो छोटे स्क्रूज़ के साथ कनेक्ट किया जाएगा जिसमें ये चार प्लेट्स हैं और ये कैलिब्रेटेड रेजिस्टेंस है। हमें जो वोल्टेज ड्रॉप मिलेगा उससे और जो हमारे पास नॉन कैलिब्रेटेड रेजिस्टेंस है उसकी हेल्प से हम ओम्स लॉ लगाकर हम यहाँ पे करंट को मेज़र कर सकते हैं। सो ये था shunt current sensor के बारे में। So thanks for watching, have a nice day.